BBS कैसे बनाते हैं। तो BBS का ये चौथा पार्ट है, जो बेसिक्स, जो थंब रूल है, जो बेसिक्स पॉइंट्स है, बेसिक आपके फार्मूलाज है, वो जो आपके लिए इंपॉर्टेंस होते हैं। काफ़ी लोग को BBS बनाने से पहले BBS का फार्मूला जानना चाहिए, BBS के जो रूल्स होते हैं वो जानना चाहिए, तभी आप BBS बना पाएंगे। BBS क्या होता है? Bar Bending Schedule. आपका जो beam, column, slab, footing, shear wall, आपका स्टेयर केस, उनके अंदर जो स्टील प्रोवाइड होता है, आपको पता क्या उसका कैलकुलेट कैसे करेंगे कि कितना स्टील लगा हुआ है इसमें। तो उसके लिए सबसे पहले बेसिक्स रूल्स होते हैं वो आपके लिए जो बहुत जानना ज़रूरी होता है। तो ये भी पोस्ट इंपॉर्टेंट से वीडियोज़ हैं आपके लिए, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना कि बहुत सी बातें ऐसी होती है जो मैं आपको बताता रहता हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर जरूर कर देना। तो सबसे जान लेते हैं आपका ये पाँचवा पॉइंट है, तो weight of reinforcement bar per metre. जैसे कि हम जानते हैं कि आपने जो टेबल बनाते हो BBS में, आपने टेबल बनाते हो तो वहाँ पे लिखा रहता है वेट पर मीटर, मतलब आपको जो डाया को जो स्टील बार है वो केजी पर मीटर में लिखते हैं। अगर आपने एम के एस है या फिर एफ पी एस में है तो वहाँ पे आपने देखा होगा जो डाया ऑफ the बार है वो मिलीमीटर में है या फिर आपका इंचिस में है या फिर आपका सूत्र में है, ठीक है, या फिर आपका सूत्र में है। तो इसी बेस पे वहाँ पे वेट पर मीटर या फिर वेट पर फीट लिखा जाता है, ठीक है। तो वही हम यहाँ पे जानेंगे कि वेट ऑफ रेनफोर्समेंट जो बार होता है, जो आपका राउंड बार होता है, यहाँ पे स्क्वायर बार की हम बात नहीं कर रहे हैं, राउंड बार हम जो साइड पे यूज करते हैं उसकी बात कर रहे हैं। तो फॉर्मूला है D square divide one sixty two. इसका जो फॉर्मूला होता है D square divide by one sixty two, जो डी रहता है डाया ऑफ the बार रहता है। एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, अगर आपने डाया जो स्टील बार को जो यूज कर रहे हैं बारह एम एम का, तो वहाँ पे क्या आने वाला है, मतलब उसका जो लेंथ है, कटिंग लेंथ है, क्या आने वाली है। तो इसका जो यूनिट आएगी केजी पर मीटर, तो यूनिट हम यहाँ पे देख लेंगे केजी किलोग्राम पर मीटर के अंदर। तो D square divide by one sixty two हो जाता है यहाँ पे डाया ऑफ the बार भाग एक सौ बासठ, तो बारह गुना बारह हो जाता है भाग एक सौ बासठ, ठीक है। तो बारह हमारे पास इसको इसको कैलकुलेशन करते हैं तो zero point eight eight K G per metre आने वाला है, मतलब एक मीटर की जो लेंथ है सरिये का उसका जो वेट है इतना रहता है। अगर आपके पास है आठ एम एम का सरिया है या फिर आपका सोलह एम एम का सरिया है तो उसका वजन कितना आएगा। सिंपल आपको भी वही करना है कि यहाँ पे आपका सोलह गुना सोलह, अगर आपका सोलह एम एम का सरिया है तो वहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, सोलह गुना सोलह भाग करना है एक सौ बासठ से, जो भी आपका आएगा वो आपका आएगा के जी पर मीटर, मतलब एक मीटर की लेंथ का जो सरिया का जो एक मीटर की सरिया है उसका वजन आपका यहाँ पे आने वाला है। उसके बाद आप जान लेते हैं weight of reinforcement bar per feet, मतलब एक फीट की जो लेंथ है सरिया की उसमें केजी यूनिट, ये जान लेते हैं यूनिट केजी पर फीट, मतलब एक फीट की जो लेंथ है सरिये का उसमें कितना वजन आने वाला है। अगर आपके पास F P S system unit वहाँ पे है, अगर आपके जो रेनफोर्समेंट सरिया है वहाँ पे मिलीमीटर में है और आप जानना चाहते हो कि पर फीट कितना लेंथ होने वाली है, अगर आपके जो डायमेंशन है ड्राइंग्स के अंदर फीट के अंदर है तो वहाँ पे आपको फीट में निकालना पड़ेगा। अगर आपकी जो डायमेंशन है वो मीटर के अंदर है तो आप टेबल्स के अंदर BBS के अंदर वहाँ पे आप मीटर में लिखेंगे। अगर आपकी जो टेबल्स हैं या फिर जो मेजरमेंट्स है फीट में है तो वहाँ पे आप के जी पर फीट लिखेंगे जो टेबल्स के अंदर है, ठीक है। तो वो जान लेते हैं। तो weight of bar per feet, तो जो सरिये का जो वज़न है, एक फीट की जो लेंथ है सरिया की, उसमें वज़न कितना होने वाला है, उसका जो फार्मूला होता है डी स्क्वायर डिवाइड बाई पाँच सौ तैंतीस। इसका ये थंब रूल है, ये कहाँ से आया, डी स्क्वायर डिवाइड पाँच सौ तैंतीस, डी स्क्वायर वन सिक्सटी टू, ये डेरिवेशन है। इसके लिए भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, उसका जब लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो यहाँ पे जो डी है वो क्या है, मिलीमीटर में है, ठीक है। एग्जांपल ले लेता हूँ मैं, 12 मिलीमीटर अगर आपका जो डाया है 12 एम का है तो क्या वजन आने वाला है। तो डी क्या है आपका बारह गुना बारह भाग पाँच सौ तैंतीस और एक सौ चवालीस बारह बारह कितना हो जाता है, एक सौ चवालीस और पाँच सौ तैंतीस, इसको इसको भाग कर लेते हैं तो zero point two seven K G आ जाता है, ठीक है। पर लेकिन यहाँ पे आपका जो चार सूत्र का जो सरिया होता है वो उसका जो मिलीमीटर में हमने जो कैलकुलेट किया था 12.7 मिलीमीटर, तो 12.7 गुना बारह पॉइंट सात भाग पाँच सौ तैंतीस, तो आपका आ जाता है zero point zero point three zero two K G per feet. तो ठीक है, तो zero point three zero two K G per feet आपको ये आने वाला है के जी के अंदर। अगर हम एक मीटर में, आपको पता है कि एक मीटर में होता है three point two eight feet होता है। अगर हम कैलकुलेशन करते हैं, ये हमारे पास आया है पर फीट की लेंथ। अगर एक फीट में इतना वजन है तो एक मीटर में कितना होगा, तो एक मीटर में इतना फीट होता है, तो सिंपल सी बात है कि एक मीटर में आपको पता चल जाएगा कितना वजन है। तो यहाँ पे 0.8 है, मतलब ये आपका फार्मूला ये सही है। मतलब यहाँ पे अगर एम एम से निकालेंगे तो ऐसे निकालेंगे। अगर हमारा जो सूत्र है, जो सूत्र में सरिया होता है, तो वहाँ पे क्या निकला बारह एम एम, तो बारह पॉइंट सात एम एम हो जाता है, वहाँ पे डाया इंक्रीज होता है सूत्र के अंदर, ठीक है। तो ये, ये आपका जो केजी में आएगा zero point three zero two K G आ जाता है। अगर हमके weight of bar per feet निकालना है, अगर आपका जो डाया है, डाया है इन सूत्र के अंदर है, डाया अगर आपके सूत्र के अंदर है ड्राइंग्स के अंदर, तो वहाँ पे केजी पर फीट क्या आने वाला है। तो इसका फार्मूला होता है D square divide by fifty two point eight one होता है। का, काफ़ी लोग क्या करते हैं fifty two point eight nine, तो बट यहाँ पे होता है वन होता है। इसका एक डेरिवेशन भी है, मैं उसको वीडियो भी बना चुका हूँ, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो D square by fifty two point eight one, ठीक है। तो डी क्या है, डाया बार कहीं में था हमारा सूत्र के अंदर था डाया चार बाई चार भाग fifty two point eight one, तो चार चौक सोलह भाग fifty two point eight one, तो कितना हो जाता है, तो zero point three zero two K G per feet. तो three point two K G per feet यहाँ पे हमने निकाला और यहाँ पर भी हमने three point two K G per feet आया। बस सिंपल सी इस दोनों में ही, इन तीनों में डिफरेंस क्या है कि ये सूत्र में डाया है, यहाँ पे भी सूत्र में डाया है और यहाँ पे कितना है मिलीमीटर में। तो इसीलिए जो स्टैंडर्ड जो अच्छा जो डेरिवेशन जो कि निकाला जाता है वो आपका डी स्क्वायर फिफ्टी टू के जी पर मीटर में फिर पर फीट निकाला जाता है, या फिर आप यहाँ पे आ, ये आपका फार्मूला यूज कर सकते हो, ठीक है। तो स्टैंडर्ड हमारा ये रहता है, उसके बाद ये वाला स्टैंडर्ड रहता है अगर आप सूत्र में लिखते हैं तो। उसके बाद हमारा सातवां पॉइंट है वेट पर रेनफोर्समेंट बार पर मीटर, मतलब एक मी-, अ, पर जो पूरी एक लेंथ होती है आपकी जो बंडल्स के अंदर, तो यहाँ पे जो वेट है पर रेनफोर्समेंट बार, जो आपका जो स्टील बार है पर मीटर केजी पर मीटर में, तो यहाँ पे हम जान लेते हैं कि पर मीटर केजी, तो ये आपके जो केजी है कि पर मीटर के अंदर लेंथ आने वाला है, या फिर आपकी जो एक बंडल्स होता है वो कितना होता है आपका बारह मीटर का, बारह मीटर की एक लेंथ होती है, तो बारह मीटर की लेंथ का जो वजन है वो कितना रहने वाला है, एक मीटर की लेंथ का वजन कितना रहने वाला है, तो वही हम यहाँ पे निकालेंगे कि पर लेंथ, तो यहाँ पे पर लेंथ, तो ठीक है, यहाँ पे पर मीटर नहीं निकालेंगे, यहाँ पे पर लेंथ, तो यहाँ पे हमारा पर लेंथ निकालेंगे कि जो एक लेंथ होती है तो वहाँ पे पर बार की जो लेंथ निकालेंगे वहाँ, तो पर मीटर जो बार है, एक बार की जो लेंथ है, एक बंडल्स होता है, एक बंडल के अंदर हमारे पास जैसे कि बारह एमएम का सरिया है, तो बारह एमएम हमारे पास नौ लेंथ है, नौ है या फिर आठ है, जो भी है, तो उसकी एक लेंथ है हमारे पास बारह point one five, approx one point five होता है, पर लेकिन स्टैंडर्ड जो लेंथ हम लिखते हैं तो बारह मीटर ही लिखते हैं BBS बनाने के टाइम पे। तो बार पर लेंथ तो D square by one sixty two, तो इंटू स्टैंडर्ड जो लेंथ होता है बार की, तो बारह इंटू बारह और वन सिक्सटी टू, स्टैंडर्ड जो लेंथ हमारे पास है बारह पॉइंट टू जीरो, ठीक है, बारह पॉइंट टू जीरो है या फिर बारह पॉइंट वन फाइव है या फिर बारह मीटर ही है। तो जितना भी आपके जो लेंथ है उसकी आप निकालेंगे तो सिंपल क्या होता है, बारह मीटर ही लिखा जाता है, तो वहाँ पे आप बारह मीटर लिख लीजिए। जब हम इसको इसको गुना कर लेते हैं तो दस पॉइंट तिरासी के जी आपका आ जाता है। और वहीं पे हम जान लेते हैं अब रेनफोर्समेंट जो बार होता है, लेंथ ऑफ बार जो पूरी एक लेंथ होती है उसका हम फीट के अंदर जान लेते हैं अब। तो D square divide one sixty two क्या होता है, पर फीट के अंदर लेंथ होता है। और स्टैंडर्ड जो लेंथ होती है बार की वो कितनी होती है, तो ये होता है फार्मूला पर फीट के लिए, के जी पर फीट, और हमारे पास लेंथ है चालीस फीट की। इससे इसको हम कैलकुलेशन करेंगे तो हमारे पास दस पॉइंट इक्यासी के जी आ जाता है, ठीक है, तो अप्रोक्स होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे कि जो आपकी जो बार्स होते हैं, आपकी जो कॉलम के अंदर, जो रिंग्स के अंदर जो बार होते हैं, जो आपके बैंड होते हैं, ये आपके बैंड, ये BBS बनाते टाइम में जो बैंड डिडक्शन किया जाता है नाइन्टी डी, अगर आपका नाइन्टी डी है, फोर्टी फाइव डिग्री है और वन थर्टी फाइव डिग्री है तो वन एटी डिग्री है, तो इसके लिए जो बैंड डिडक्शन, ये आपका बैंड, क्योंकि जो स्टील होता है बिल्कुल कॉर्नर से नहीं जाता है, थोड़ा ये इस तरह से जाता है, ठीक है। तो ये जो स्टील है ये एक्स्ट्रा स्टील हो गया, तो इसीलिए इस एक्स्ट्रा स्टील को डिडक्शन किया जाता है। तो उसके लिए जो हमारे पास है फोर्टी फाइव डिग्री, अगर ये फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल है, जैसे कि हमारे पास बेंटअप बार है, ये हमारा बेंटअप इस तरह से हमारा बेंटअप सरिया हो गया, ठीक है, ये हमारा बेंटअप हो गया, ये आपका बीम। तो ये बेंटअप होने के बाद ये हमारा जो इधर से हुआ ये भी फोर्टी फाइव डिग्री में हुआ और ये भी आपका फोर्टी फाइव डिग्री में हुआ है, ठीक है। तो ये कितना हुआ, फोर्टी फाइव डिग्री में हमारा इस तरह से हो गया, इस तरह से गया है, ठीक है। अगर ये बार हमारा इस तरह से जाके इससे ज़्यादा नाइन्टी डिग्री में हो जाता है और इस तरह से जाके ये वन थर्टी फाइव डिग्री में हो जाता है, तो ये बैंड कितना हुआ, ये हमारा 135 डिग्री में बैंड हुआ। स्टील को हमने ऐसे किया तो स्टील से इसे बैंड कर दिया, तो ये क्या हुआ 135 डिग्री बैंड, तो वही हो जाता है। तो वो 45 डिग्री में हो तो उसमें क्या लिया जाता है, वन इंटू डी। तो मतलब वन इंटू डी क्या है, डाया ऑफ दी बार, मतलब जितना आपका बार होगा सरिया होता है, जैसे आठ एमएम का है तो वहाँ पे आठ एमएम का वहाँ पे डिडक्शन कर दिया जाएगा टोटल लेंथ में से, जितनी आपने लेंथ निकाली उसमें से बैंड डिडक्शन कर दिया जाता है लेस। ऐसे 90 डिग्री जैसे आपके रिंग्स होते हैं, आपके जो रिंग्स बनाते हो आप, इसमें रिंग्स बनाते हो तो इसमें जो बैंड होता है एक दो तीन बैंड होते हैं, और ये 135 के डिग्री के कितने होते हैं, दो बैंड, इस तरह से गया, इस तरह आ गया, ये इस तरह से गया, इस तरह से आ गया, तो ये क्या हुआ 135 में बैंड हुए। तो इसके लिए 90 डिग्री के लिए टू इंटू डी हो जाता है, इसके लिए हमारा थ्री इंटू डी हो जाता है, इसके लिए हमारा फोर इंटू डी हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारा बैंड डिडक्शन किए जाते हैं BBS टाइम पे बनाने टाइम पे। तो उसके बाद हम काफ़ी वीडियोस आपको बताएंगे कि अगर आपके ये हुक होते हैं, अगर आप कॉलम के अंदर स्लैब के अंदर ये होते हैं तो इसकी जो लेंथ होती है वो कितनी ली जाती है, ठीक है। और आपके कॉलम के अंदर जो अपने हुक्स प्रोवाइड करते हैं इसकी लेंथ कितनी ली जाती है I S code के अकॉर्डिंग। तो वीडियो को जरूर लास्ट तक देखें, बहुत इंपॉर्टेंट है। काफ़ी लोग कमेंट्स कर रहे थे कि BBS पे वीडियो बनाई, BBS पे वीडियो बनाई है, तो मैं काफ़ी वीडियो BBS बना भी चुका हूँ। बेसिक्स आपको सीखना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।